मस्कार दोस्तों आपकर का फूसर स्वागत है मेरी किचेन में दोस्तों की जानते कि आम का सिजन चल रहा है और कर्मी भी है तो क्यों ना हम आज से एक स्पेसल रेसिपी बना है तो आज की हमाले रेसिपी है मैंगो मूस मैंगो मूस बनाने के लिए सबसे पहले हमें मैंगो का पल्प रेडी करना है तो मैंने यहां पर दो आम का यह मैंगो का पल्प निकाला है यह लगबग है तो अब हम क्या करेंगे इसे थोड़ा पकाएंगे तो एक पैन में लिवारत है कि इसे डाल लेते हैं तो अब मिडियम फ्रेम पर एक हलका सा उबाल आने तक हम इसे लगाता चलाते विए में इसे पका लेते हैं घूका न कि पी अपका लिए थे तुंचांब पेले बया eno तो उसके कोड़िंग औव iusimain चेनी मिलेगा तो इसे हम चेनी की मिल्ट होने तक कम चलाता हि। पता लेते हैं तो से मिल्ट हो चुकी है और इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और मैंने उसी बर्तन में पानी लिया जिसे मैंने प्यूरी डार रखा हुआ था तो इसमें हम आधिक पकी रिबग पानी मिलाएंगे और क्योंकि हम इसे थोड़ा सा मिसे अलग तरीके से बना यसमें इसमें इसमें क्षोलोतों आख्षी, अफीजयर यहां का सब्सक्राइब तो, इसमें क्षैंच और शुआ ने देते हैं तो, पहले मैं आपको दिखाक दू कि यह दो ऑख सोङे यहां प्रेजान कर देंगे किश माइश से मीक्स कर लेंगे लगाता चलाटे बेगा दूस्तों हमारी मेंग्यो प्यूरी पुरी रेडी हो चुकी है और अब घज का फ्लीम उफ कर देंगे और अब इसे पुली तरह से ठंडा होने देते हैं और आप चाहे तो इसे चान भी सकते हैं और ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं और अब हम क्या करेंगे अब हम अपने क्रिम को बीट कर लेते हैं लिए और अब हम से निकाल लेते हैं तो अब हम क्या करेंगे इस क्रीम में हम मिलाएंगे थोड़ी सी चीनी पर अगर आप नहीं चाहते तो आप नहीं भी मिला सकते हैं पर थोड़ा सा मीठा अच्छा लगता है इसलिए हम इसे मिलाएंगे रगब दो से तीन चमच पीसी भी चीनी और हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब हम क्या करेंगे जो हमने यह प्यूरी बनाई थी तो अगर आप चाहे तो इसमें से थोड़ी सी प्यूरी लेकर इसमें मिक्स कर सकते हैं और लकिन मैं यहां पर क्या करूँ मैं यहां पर इसमें मुझे वाइट ही रखना है तो मैं इसमें मिलाओंगी थोड़ा सा यह मैंगो एसंस बस दो से तीन मुझ हमें इसमें मैंगो एसंस मिलाना है प्यूरी मिलाने से क्या होगा कर थोड़ा थोड़ा चेंज हो जाएगा इसमें पाइपिन बैक मे एक नोजल लगा लिया है और आप चाहे तो बिना नोजल के भी इसे uses करके इसमें भर सकते हैं यह कि दोस्ते मैंने इसमें नीमाहें बहुत दमLo electric मैंने इस तरह का यह लिया हुआ है और आप चाहें तो पुरा प्लेइंग लास भी ले सकते हैं पर नहीं पास अभी प्रिंटेड ग्लास है उसका मैं एह लिया हुआ है، तो अब हम क्या करेंगे, इसमें सबसे पहले ये जो कीम हमने वीपट खिदा था उसे हम इसमें लगाएंगे तो बिल्कुल किनारे से चलाते हमें, इसमें लगाएंगे, और पूरे बीच में हमें इसे भर देंगे, एक लीर वेक्षा लागा आ और अब क्या करेंगे? अब इसमें हम थोडा सा जो ये मेंने पल्ज बनाया था, वो अब इसमें इसमे एक लीर इसमे mere लगा देंगे, देखिए मैंने यहां पर सेकंड लियर मैंने इस पल्प का लगा दिया मैंगो पल्प का और अब थर्ड लियर स्क्रीम से लगाएंगे जैसे हमने स्टार्टिंग में लगाया था वैसी हम इसमें अब लियर लगा देंगे और हम फोर्थ लियर इस्पल्प की लगाएंगे इसे भी मिच्छे से फिल कर देंगे इस में अगरब की बिरखिए यह आपको पूरा चार लियर अच्छे पुरा 4 लेर देख सकते हैं पहले क्रिम डाला पर डाला फिर पर्प डाला और आप क्या कर सकते हैं इसके उपर ढ़े UK तुटे चुटे च्विड़ें हम क्या चारों के लिए आदे गंटे के लिए फ्रिज में रख देते हैं फिर हम इसे भी निकाल के सर्व करेंगे लेकिस दोतों मैंने इसे आदे घंटे के बाद फ्रीज से निकाल लिया है और यह पूरी असे सेट हो चुका है जिसमें अगर-गर पॉडर डाला था इसके जगह आप जिरेक्टिंग दर भी उज़ कर सकते हैं अगर आपको आज के मेरे से पसंद आती है तो प्लीज मैं चैनल को लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बुलकुल ना भूले सब्सक्राइब और आशा करते के रिश्य पर को जरू पसंद आएगी यह बहुत ही असान बनाने में तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही